Hello friends, this is Vikas and you watching VK24 study zone. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 दिसंबर के करंट अफेयर्स के बारे में। तो इस पूरे वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा और यहाँ पर एक एक क्वेश्चन को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा जिनके आंसर आपको कमेंट करके देने हैं। कुछ question previous year exam paper से हैं और कुछ जो है हमारे करंट अफेयर के हैं जो कि मैं रेगुलर करवाता हूँ, तो उनके आंसर आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। इस जो भी उन क्वेश्चन के जो सही आंसर होंगे वो कल की वीडियो में आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ इस वीडियो का डिटेल PDF का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप लोग वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन हम अपना आज का करंट अफेयर का ले रहे हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारतीय पुरुष मुक्केबाजी के मुख्य कोच कौन चुने गए हैं? तो उसका सही आंसर है CA Kattappa, यानी कि ऑप्शन बी वाला यहाँ पर सही है। अभी हाल ही में भारतीय पुरुष मुक्केबाजी के जो मुख्य कोच चुने गए हैं वो चुने गए हैं CA Kattappa. और याद रखिएगा कि ये CA Kattappa जो है वो SR Singh का स्थान लेंगे। ठीक है, SR Singh जो है इससे पहले मुख्य कोच थे भारतीय पुरुष मुक्केबाजी के और अब जो है ये रिटायर हो चुके हैं और इनकी जगह पर CA Kattappa को नियुक्त किया गया है। तो सिंगल लाइन का क्वेश्चन था, याद रखिएगा। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य की प्रसिद्ध समाज सेवी एवं पद्मश्री विजेता सुलागिट्टी नरसम्मा का निधन हो गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी वाला है, यानी कि कर्नाटक। ठीक है, बात कर रहे हैं समाज सेवी और पद्मश्री विजेता सुलागिट्टी नरसिम्हा की। तो ये जो है कर्नाटक की रहने वाली थी और इन्होंने जो है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो है समाज सेवा के काम किए। खास करके ग्रामीण क्षेत्रों में इन्होंने जो है हज़ारों प्रसव करवाए हैं। कोई ऐसे सरकारी आंकड़े तो नहीं है, लेकिन कहा यह जाता है कि करीब 15,000 से ज़्यादा जो है इन्होंने यहाँ पर प्रसव करवाए हैं। ठीक है, जहाँ पर भी जो है चिकित्सा की सुविधा नहीं थी, जहाँ पर डॉक्टर नहीं थे, जहाँ पर हॉस्पिटल नहीं थे, उन इलाकों में। ठीक है, तो ये रिकॉर्ड अपने आप में जो है एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। तो यहाँ पर इनको जो है कई पुरस्कार दिए गए हैं पारंपरिक प्रसव करवाने के लिए। कई जो संस्थाएं हैं, गवर्नमेंट है, उन्होंने जो है कई पुरस्कार इनको दिए हैं और इसी तरीके से इनको पद्मश्री भी प्राप्त हुआ था। तो इन्हीं का निधन हो गया है। तो ध्यान रखिएगा, इनका नाम आपको पता होना चाहिए और कौन से राज्य से थी ये मैंने आपको यहाँ पर बता ही दिया है। इसके बाद थर्ड वाला क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में गृह मंत्रालय द्वारा जारी 10 पुलिस स्टेशनों की सूची में प्रथम स्थान किस राज्य के एक पुलिस स्टेशन को मिला है? तो अभी हाल ही में गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने 10 पुलिस स्टेशनों, जो शीर्ष 10 पुलिस स्टेशन थे, यानी कि top 10 पुलिस स्टेशन, उनकी सूची जारी की है और उसमें हमको बताना है कि पहला स्थान किसे मिला है। तो पहला स्थान मिला है राजस्थान के एक पुलिस स्टेशन को। उसका नाम क्या है, नेक्स्ट स्लाइड में हम नाम भी देख लेते हैं। इसका नाम है कालू पुलिस स्टेशन, जो कि बीकानेर में स्थित है। ओके, सेकंड स्थान में इसमें जो है अंडमान और निकोबार में जो है कैंपबेल वे पुलिस स्टेशन है और इसको जो है दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। इसी तरीके से पश्चिम बंगाल के फरक्का पुलिस स्टेशन को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। तो अगर आपको पहला, दूसरा, तीसरा तीनों याद हो जाते हैं तो रख सकते हैं, लेकिन पहला तो आपको याद होना ही चाहिए।
ये जो सूची तैयार की गई थी top 10 पुलिस स्टेशन की, ये आईबी ने तैयार की थी और इस सूची को जैसा कि मैंने बता ही दिया है गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने जारी किया था। ओके, तो ध्यान रखिएगा इस तरीके का जो है समय समय पर top 10 पुलिस स्टेशन जो है जारी किए जाते हैं गृह मंत्रालय की तरफ से। फोर्थ वाला है कि 25 दिसंबर को किस देश ने मारिजुआना यानी कि भांग के चिकित्सा उपयोग को मंजूरी प्रदान की है? तो इसका सही आंसर है थाईलैंड। वैसे तो मैंने ये क्वेश्चन पहले भी बताया था जब जो है थाईलैंड ने एक बिल जो है वहाँ पर रखा था कि हम जो है मारिजुआना को जो है चिकित्सा उपयोग के लिए उपयोग करना चाहते हैं। तो अब इसको मंजूरी मिल चुकी है और 25 दिसंबर को जो है मंजूरी मिली है इसको। और इस तरीके से जो है थाईलैंड दक्षिण पूर्व एशिया का पहला ऐसा देश बन गया है जहां पर कि मारिजुआना के उपयोग को मंजूरी प्रदान की गई है। तो याद रखिएगा कि जो भांग है यानी कि मारिजुआना है, ठीक है, इसको जो है सिर्फ चिकित्सा उपयोग के लिए मंजूरी मिली है। अगर कोई ऐसे मतलब जो है मज़े के लिए जो है इसका इस्तेमाल करता है, भांग जो है अपने नशे के लिए इसका उपयोग करता है, तो जो है इसका मतलब पूरी तरीके से प्रतिबंधित है ये। लेकिन इसका जो है जो चिकित्सा के क्षेत्र में अगर उपयोग किया जाता है तो जो है इसको मंजूरी दी गई है थाईलैंड में। ठीक है, दक्षिण पूर्व एशिया का पहला देश बन गया है ये। थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक है और मुद्रा जो है यहाँ की थाई बात। तो बस ये दो चीज़ें आपको पता होना चाहिए और 3 पॉइंट मैंने बताए हैं, 3 के 3 याद रखिएगा। थोड़ा सा थाईलैंड ले चलता हूँ मैं आपको, तो यहाँ पर से आप लोग देख पा रहे होंगे कि थाईलैंड जो है ये हमारा इंडिया है और यहाँ पर जो है थाईलैंड पड़ता है और बैंकॉक इसकी राजधानी आपको यहाँ पर दिख रही होगी, तो यहाँ पर राजधानी भी याद कर लीजिएगा। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं अपना क्वेश्चन नंबर 5वां कि हाल ही में केंद्र सरकार ने अंडमान निकोबार के कितने द्वीपों का नाम बदलने का फैसला किया है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी वाला। अंडमान निकोबार ने सॉरी केंद्र सरकार ने अंडमान निकोबार के 3 द्वीपों का नाम बदलने का फैसला किया है अभी हाल ही में। यहाँ से इन द्वीपों का नाम मैं आपको बता दूंगा। जो फैसला किया गया है ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस को श्रद्धांजलि देने के लिए किया गया है, क्योंकि अंडमान निकोबार से नेताजी सुभाष चंद्र बोस का एक गहरा संबंध रहा है। यहाँ पर हम बात करते हैं कि कौन कौन से द्वीपों का नाम बदला गया है, सबसे पहले ये देखते हैं। तो इसके तहत नील द्वीप है, यहाँ पर नील द्वीप का नाम बदल के शहीद द्वीप कर दिया जाएगा। इसी तरीके से रोस द्वीप का नाम जो है सुभाष चंद्र बोस द्वीप कर दिया जाएगा। इस तरीके से हैवलॉक द्वीप है यहाँ पर, जिसका नाम बदल के स्वराज द्वीप कर दिया जाएगा। तो 3 द्वीप हैं और 3 को मैंने रेड कलर से लिखा हुआ है और इनका नाम, नए नाम क्या होंगे वो ग्रीन कलर में है, तो आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की अगर आप बात करें तो इन्होंने 1943 में हैवलॉक द्वीप में आज़ाद हिंद फौज की जो अस्थायी सरकार थी उसकी स्थापना की थी। ठीक है, तो कह सकता हूँ मैं आपको पहले बता दें कि अंडमान निकोबार से गहरा संबंध है नेताजी सुभाष चंद्र बोस का। तो अब जो है उन्हीं को श्रद्धांजलि देने के लिए इन 3 द्वीपों का नाम बदल दिया गया है। तो यहाँ पर से आप याद रख सकते हैं 3 के 3 द्वीपों के और नए नाम और पुराने नाम भी याद रखिएगा।
इसके बाद छठा क्वेश्चन है कि हाल ही में नरेंद्र नाथ चक्रवर्ती का 25 दिसंबर को निधन हो गया। हमको बताना है कि वे प्रसिद्ध थे, क्या प्रसिद्ध थे? तो नरेंद्र नाथ चक्रवर्ती जो है वो प्रसिद्ध कवि थे और इन्हीं का निधन हो गया है 25 दिसंबर को। ओके, बेसिकली ये बंगाल के एक साहित्यकार थे और काफ़ी ज़्यादा नाम था इनका जो है साहित्य के क्षेत्र में। याद रखिएगा कि इनके द्वारा रचित कविता उलंग राजा को 1974 में साहित्य अकेदमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, तो ये भी आपको यहाँ से पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 7 वाला कि हाल ही में टाटा कॉफ़ी के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन नियुक्त किए गए हैं? इसका सही आंसर है चाको पुरेकल थॉमस। चाको पुरेकल थॉमस को हाल ही में टाटा कॉफ़ी के का जो है प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। याद रखिएगा कि जो चाको पुरेकल थॉमस हैं ये संजीव सरीन का स्थान लेंगे। ठीक है, संजीव सरीन जो है अभी वर्तमान में प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं टाटा कॉफ़ी के और ये 31 मार्च 2019 को रिटायर हो जाएंगे। ठीक है, तो ये चीज़ आपको यहाँ से पता हो जानी चाहिए। 31 मार्च 2019 को जब ये रिटायर होंगे तो उसके बाद जो है चाको पुरेकल थॉमस इस पद पे तैनात हो जाएंगे। चाको पुरेकल थॉमस की अगर बात करें तो ये वर्तमान में टाटा कॉफ़ी के कार्यकारी निदेशक और उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा और इनका नाम आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 8वां है कि निम्न में से हाल ही में मोहम्मद रफ़ी अवार्ड 2018 से सम्मानित किया गया है। किसे सम्मानित किया गया है मोहम्मद रफ़ी अवार्ड 2018 से? तो लक्ष्मीकांत को जो है मोहम्मद रफ़ी अवार्ड 2018 से सम्मानित किया गया है। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, दो लोग को मोहम्मद रफ़ी अवार्ड 2018 मिला है। एक तो स्वर्गीय संगीतकार लक्ष्मीकांत को मिला है और दूसरा मिला है गायिका उषा टिमोथी को। ठीक है, तो दोनों का नाम आपको पता होना चाहिए। एग्जाम में अगर दोनों में से एक भी ऑप्शन आता है या फिर दोनों ही आते हैं तो आपको सिलेक्ट करने में आसानी हो जाएगी। इस तरीके से मोहम्मद रफ़ी की अगर बात करें तो मोहम्मद रफ़ी लाइफ टाइम अचीवमेंट जो अवार्ड मिला है वो लक्ष्मीकांत को मिला है और इनको जो है सम्मान के तौर पे 1 लाख रुपए और एक ट्रॉफी प्रदान की गई है। तो इनका निधन हो गया है, तो जब भी जो है किसी के मरणोपरांत जो है किसी को जब कोई पुरस्कार दिया जाता है, कोई उपाधि दी जाती है, तो उनके फैमिली मेम्बर ही जो है उसको रिसीव करते हैं। तो इसी तरीके से जो है इनके जो है बेटी ने इनका जो है 1 लाख रुपए और एक ट्रॉफ़ी है वो स्वीकार की है। ठीक है, तो यहाँ पर से आपको ये चीज़ पता होना चाहिए। अगर बात करें उषा टिमोथी की तो इनको जो है 51,000 रुपये और एक ट्रॉफ़ी दी गई है। तो दोनों का नाम याद रखिएगा। साथ में मोहम्मद रफ़ी अवार्ड की अगर बात करें तो ये NGO स्पंद आर्ट्स के द्वारा दी जाती है। ठीक है, तो NGO का नाम भी मैंने आपको बता दिया है, अगर याद हो जाता है तो अच्छी बात है। क्वेश्चन नंबर 9 है कि निम्न में से कौन सा राज्य अपने नागरिकों को निःशुल्क स्वास्थ्य सुरक्षा प्रदान करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी वाला है, यानी कि उत्तराखंड। ओके, उत्तराखंड ने एक योजना शुरू की है जिसके तहत जो भी व्यक्ति जो है उत्तराखंड में रहता होगा, जो भी परिवार, उसके उन परिवारों को जो है 5 लाख रुपए तक का जो है स्वास्थ्य कवर यहाँ पर प्रदान किया जाएगा। ठीक है, यानी कि 5 लाख रुपए तक के जो है इलाज यहाँ पर किए जाएंगे उन परिवारों के, जो भी परिवार जो है उत्तराखंड में रहते हैं। और 25 दिसंबर को जो है इस योजना को शुरू किया गया है। योजना का नाम जरूर याद रखिएगा, अटल आयुष्मान योजना। तो अगर आपसे पूछा जाता है अटल आयुष्मान योजना किसने शुरू की, तो उत्तराखंड ने शुरू की है। ये जो योजना है इसके तहत 99 सरकारी हॉस्पिटल और 66 निजी अस्पतालों को जो है चुना गया है, जिनमें कि आप जो है जाके इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। तो ये जो ये आंकड़े हैं 99 सरकारी हॉस्पिटल और 66 निजी अस्पताल, तो ये कम ज़्यादा हो सकते हैं, फ़िलहाल में इतने ही हैं और इसको बढ़ाया और घटाया जा सकता है। तो बस एग्जाम के लिए 3 पॉइंट हैं, आपको याद होने चाहिए। उत्तराखंड के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर से। उत्तराखंड का गठन 9 नवंबर 2000 को हुआ था। इसकी राजधानी जो है देहरादून है और 13 जिले पड़ते हैं उत्तराखंड में। इसी तरीके से राज्यपाल बेबी रानी मौर्य हैं वर्तमान में और मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत। मुख्य न्यायाधीश हैं उत्तराखंड के रमेश रंगनाथन। और सीटों की बात करें तो विधानसभा में 71 सीटें हैं और लोकसभा के लिए 5 सीटें, इसी तरीके से राज्यसभा के लिए 3 सीटें हैं उत्तराखंड में। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 10वां है कि 25 दिसंबर को किस राज्य में वाजपेयी अंतर्राष्ट्रीय स्कूलों की शुरुआत की गई है? तो इसका सही आंसर है महाराष्ट्र, यानी कि ऑप्शन सी वाला। ठीक है, महाराष्ट्र में 25 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय स्कूलों की शुरुआत की गई है अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे। और अभी 25 दिसंबर को जो है अटल बिहारी वाजपेयी की जो जयंती मनाई गई है, 94वीं जयंती, उसी के उपलक्ष्य में जो है इन विद्यालयों की शुरुआत की गई है। ठीक है, तो खास करके महाराष्ट्र के जो ग्रामीण इलाके हैं उनमें जो है इन विद्यालयों को शुरू किया जाएगा। तो बस इतनी चीज़ याद रखिएगा, बाकी आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। इसके बाद 11वां क्वेश्चन है कि हाल ही में निम्न में से किसे तानसेन सम्मान 2018 से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मंजू मेहता। ठीक है, मंजू मेहता को तानसेन सम्मान 2018 से सम्मानित किया गया है और ये जो सम्मान इनको मिला है ये संगीत के क्षेत्र में इनके उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया गया है। इस सम्मान के तहत इनको 2 लाख रुपए और एक स्मृति चिन्ह भेंट किया गया है। ओके, तो मंजू मेहता का नाम आपको पता होना चाहिए। किसको अगर इस आपसे पूछा जाता है एग्जाम में कि तानसेन सम्मान 2018 किसको मिला है, तो याद रखिएगा मंजू मेहता। क्वेश्चन नंबर 12वां है कि हाल ही में किस देश ने वर्ष 2019 में इंटरनेशनल वेलिंग कमीशन IWC से अलग होने का फैसला किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए वाला, यानी कि जापान। ठीक है, जापान ने इंटरनेशनल वेलिंग कमीशन यानी कि IWC से अलग होने का फैसला किया है। ये घोषणा की है कि ये वर्ष 2019 में इस संस्था से अलग हो जाएगा।
ठीक है, जैसे ही ये अलग होता है तो जापान के पास ये अधिकार होगा कि ये अपने जलीय क्षेत्र में व्हेल मछली का व्यावसायिक शिकार कर सकता है। ठीक है, अगर बात करें हम IWC की, तो इसने जो है 1986 में व्हेल मछली की कुछ प्रजातियां जब विलुप्त हो रही थी या फिर होने के कगार पे थी, तो उस वक्त जो है व्हेल मछली के व्यावसायिक शिकार पे रोक लगा दी थी। जिसके बाद से जापान लगातार ये चाह रहा था कि व्हेल मछली के शिकार पे जो रोक लगाई गई है उसको हटा दिया जाए, लेकिन IWC की तरफ से जो है ये नहीं माना गया। फाइनली इसने जो है IWC से, यानी कि जापान ने IWC से अलग होने का फैसला किया है। अब ये जो है व्हेल मछली का शिकार कर सकता है व्यावसायिक उपयोग के लिए। ठीक है, जापान की अगर बात करें तो 1951 में जो है ये IWC का सदस्य बना था और तब से जो है अभी इसने फाइनली इससे अलग होने का फैसला कर दिया है। ठीक है, इसके बाद हमारे पास 13वां क्वेश्चन है कि हाल ही में RBI द्वारा कितने रुपए का नया नोट जारी करने की घोषणा की गई है। तो RBI ने हाल ही में 20 रुपये का नया नोट जारी करने की घोषणा की है। जैसे कि आप सभी को पता होगा, इससे पहले 10 का, 50 का, 100 का, 500 का और इसी तरीके से 2000 का नोट भी जारी कर चुकी है RBI। ठीक है, नए कलर में और हर चीज़ नए तरीके से, इसी तरीके से आप 20 रुपये का नोट भी जारी किया जाएगा। तो ये घोषणा कर दी है RBI ने। RBI के जो गवर्नर हैं वो हैं शशिकांत दास, 25वें गवर्नर हैं ये RBI के। मुख्यालय जो है RBI का वो है मुंबई में और इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 में। तो ये तो हमने कल भी देखा था। खैर कौन है गवर्नर, मुख्यालय कहाँ है। क्वेश्चन नंबर 14वां है कि हाल ही में भारत ने चीन के दुग्ध उत्पादों पर लगे प्रतिबंध को कितने माह के लिए बढ़ा दिया है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी वाला है, यानी कि 4। ठीक है, भारत के ने जो है चीन के दुग्ध उत्पादों पर 4 माह के लिए प्रतिबंध बढ़ा दिया है। वर्ष 2008 में जो है चीन के जो दुग्ध उत्पाद हैं उन पर प्रतिबंध लगाया गया था सितंबर 2008 में। जो भी चाहे वो दूध से बने हुए कोई भी उत्पाद हैं जो कि चाइना से आते हैं, ठीक है, चाहे वो चॉकलेट हो गया, चाहे कोई भी खाने पीने की चीज़ जिसमें कि दूध का इस्तेमाल किया जाता है, उन सभी पर जो है आयात, उन सभी के आयात पे प्रतिबंध लगाया है भारत ने सितंबर 2008 में। और धीरे धीरे जो है कुछ महीनों के लिए लगातार इसको तब से बढ़ाया ही जा रहा है। ठीक है, और फिर से जो है अभी इसकी डेट ख़त्म होने वाली थी तो फिर से जो है भारत ने 4 महीने के लिए इसको बढ़ा दिया है। ऐसा क्यों किया गया है? तो ऐसा इसलिए किया गया है कि 2008 में, सितंबर 2008 में कुछ ऐसी रिपोर्टें सामने आई थी कि चीन जो है जो भी चॉकलेट हुआ या फिर मतलब दूध से बनने वाला जो भी जो है इसके उत्पाद हैं उनमें जो है मेलामाइन का उपयोग कर रहा है। ठीक है, मेलामाइन जो है मिलाया जा रहा है उन उत्पादों में, जिसकी वजह से जो है भारत सरकार ने उस वक्त चीन के जो दुग्ध उत्पाद हैं उन पर प्रतिबंध लगा दिया था। मेलामाइन होता क्या है? तो मेलामाइन जो है एक रासायनिक पदार्थ है जिसका उपयोग प्लास्टिक या फिर बहुत से औद्योगिक प्रक्रियाओं में किया जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा घातक होता है हमारे शरीर के लिए। कैंसर, लकवा और को बहुत सी गंभीर बीमारियां जो है मेलामाइन के कारण हो जाती हैं। ठीक है, तो भारत सरकार ने 4 महीने के लिए इसको फिर से बढ़ा दिया है। तो बस इतना याद रखिएगा, बाकी मैंने आपको बता ही दिया है।
क्वेश्चन नंबर 15वां है कि हाल ही में किस राज्य ने प्रदेश सचिवालय में अटल बिहारी वाजपेयी की 25 फीट ऊंची प्रतिमा लगाने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार ने जो उत्तर प्रदेश का सचिवालय है लखनऊ में स्थित है, यहाँ पर अटल बिहारी वाजपेयी की 25 फीट ऊंची प्रतिमा लगाने की घोषणा की है। बात करें अटल बिहारी वाजपेयी जी की तो ये 5 बार जो है लखनऊ से सांसद रह चुके थे। ठीक है, तो इन्हीं का निधन हो गया था और 25 दिसंबर को इनकी जयंती मनाई जाती है, तो उसी दिन जो है ये घोषणा की गई है। क्वेश्चन नंबर 16वां है कि हाल ही में प्रसिद्ध खिलाड़ी ज्योति रंधावा को उत्तर प्रदेश में अवैध शिकार के लिए गिरफ्तार किया गया है। हमको बताना है कि वे किस खेल से संबंधित हैं। तो इसका सही आंसर है गोल्फ। ठीक है, ज्योति रंधावा गोल्फ के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं और इन्हीं को अवैध शिकार के कारण जो है गिरफ्तार किया गया है करतानिया घाट मोतीपुर रेंज से। ठीक है, तो इन पे अवैध शिकार का आरोप लगा है। उत्तर प्रदेश के बारे में हमने बात की यहाँ पर, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और यहाँ पर 75 जिले हैं। इस तरीके से राजभाषा है हिंदी और उर्दू। उर्दू को द्वितीय राजभाषा का दर्जा दिया गया है। राज्यपाल हैं उत्तर प्रदेश के राम नाईक और मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। इसी तरीके से मुख्य न्यायाधीश हैं न्यायमूर्ति गोविंद माथुर। विधानमंडल की अगर बात करें तो विधान परिषद में 100 सीटें हैं और विधानसभा में 404 सीटें। इसी तरीके से राज्यसभा में 31 सीटें और लोकसभा में 80 सीटें हैं उत्तर प्रदेश से। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। अब बात करते हैं कल के कुछ प्रश्नों की जो मैंने आपसे पूछे थे। पहला प्रश्न था आपके लिए कि हाल ही में निम्न में से किसे भारतीय महिला क्रिकेट टीम का कोच नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है WB Raman. WB Raman को अभी हाल ही में महिला क्रिकेट टीम का कोच नियुक्त किया गया है। ठीक है, और इसके बाद सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछा था कि हाल ही में लॉन्च चेंजिंग इंडिया नामक पुस्तक का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर था मनमोहन सिंह जी। मनमोहन सिंह जी हमारे पूर्व प्रधानमंत्री हैं, इन्हीं से चेंजिंग इंडिया नामक पुस्तक का संबंध है। इनके अर्थशास्त्री बनने से लेकर प्रधानमंत्री बनने तक का जो सफ़र है वो इस बुक में लिखा गया है। अब बात करते हैं आपके लिए आज के कुछ प्रश्नों की। आपके लिए आज का पहला प्रश्न है कि हाल ही में तीरंदाजी संघ के अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। बताइए मुझे कि हाल ही में तीरंदाजी संघ के अध्यक्ष कौन चुने गए हैं। सेकंड क्वेश्चन आपके लिए है कि राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, तो इसका आंसर भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। इसके अलावा आपके लिए आज के कुछ जीके के क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन है कि चमेरा बांध किस नदी पर बनाया गया है? ये क्वेश्चन अभी हाल ही में जो है UPSSC का वीडियो का पेपर हुआ था तो उसमें आया हुआ क्वेश्चन है ये, तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट करके बताना है। इस तरीके से सेकंड क्वेश्चन आपके लिए है कि गैलारेस ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो बताइए मुझे कौन से देश में स्थित है ये ज्वालामुखी। इसके अलावा एक क्वेश्चन मैं और दे रहा हूँ जिसका आंसर आपको कमेंट करके देना है कि थोसेघर वाटरफॉल किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर भी मुझे बताइए। ठीक है, तो thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।